सुप्रभात बच्चों, कल मैं आपको पाठ पढ़ा रही थी पाँच, कि किस तरह से पाँच को अलग अलग ये देखो ये चिन्ह बने हुए हैं, इस तरह से पाँच को लिखा जाता था। तो आज उसके आगे पढ़ेंगे। दसवीं सदी के बाद मुझे, ये देखो ये बाईसा बना हुआ है, इस तरह से पाँच को लिखते थे, तो मुझे इस रूप में लिखा जाने लगा और आगे चलकर इसी से मेरे आधुनिक रूप का विकास हुआ। यानी आजकल के जो पाँच लिखा जाता है, जो हिंदी भाषा में पाँच लिखा जाता है आजकल, वो इस तरह से लिखा जाता है। आज मैं क्या हूँ? पाँच हूँ, यानी पाँच को हिंदी में इस तरह से लिखते हैं। भला कौन कह सकता है कि दो हजार वर्ष पहले मैं एन था, ये एन का सा निशान बन रहा है, इस तरह से पहले पाँच को लिखा जाता था। कितने साल पहले? दो हजार वर्ष पहले। रोमन में मुझे पाँच लिखते हैं, जो रोमन संख्या है उसमें पाँच को इस तरह से लिखते हैं। असल में पहले मुझे पाँच उंगलियों से गिनते थे। कितनी उंगलियों से गिनते थे? पाँच उंगलियों से गिनते थे, और इसलिए पाँच उंगलियों के निशान के रूप में इस तरह से देखो, एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से लिखते थे, यानी पाँच को उंगलियों के निशान के रूप में लिखते थे। किंतु यह बहुत बड़ा हो जाता था, इसलिए पाँच उंगलियों के लोग इस रूप की नकल पर मुझे पाँच लिखने लगे, यानी इसी रूप की नकल करने पर इस तरह से लिखने लगे, क्योंकि ये बहुत बड़ा हो जाता था, एक दो तीन चार पाँच। आगे चलकर इसी के पीछे पाई, यानी इस तरह का लगा करके चार, यानी फिर पाई, यानी ये एक ये पाई लगा देते थे तो चार को भी इस तरह से लिखने लग गए। ये भी रोमन संख्या में चार को इस तरह से लिखते हैं। बच्चों, है ना रोचक मेरी राम कहानी। मुझे विश्वास है कि इस राम कहानी को पढ़ने के बाद तुम मुझे जहां कहीं भी जिस किसी भी वेशभूषा में देखोगे तुरंत पहचान जाओगे। यानी इस तरह से पांच को, यानी हजार वर्षों पहले, दो हजार वर्षों पहले, यानी किस तरह से पांच को लिखा जाता था, तो उसकी जो पूरी राम कहानी अब तक चली आ रही है। और अब रोमन संख्या में पांच को इस तरह से लिखते हैं और हिंदी भाषा में पांच को इस तरह से लिखते हैं। तो बच्चों, पाठ समझ में आ गया होगा। यह पाठ जो है डॉक्टर भोलानाथ तिवारी की पुस्तक अंकों की कहानियां के एक पाठ पर आधारित है। धन्यवाद।